दोस्तों, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक ट्वीट किया और इस ट्वीट में उन्होंने ये जानकारी दी कि लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ी न्यूज है, इसको हम कवर करने वाले हैं। आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, बीजेपी के बड़े नेता हैं लाल कृष्ण आडवाणी जी, तो उन्हें देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। याद रखिएगा कि 2024 में लाल कृष्ण आडवाणी जी दूसरे ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न दिए जाने की घोषणा की गई है और वो देश के ऐसे 50वें व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न दिया जाएगा। अभी 23 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने ही ट्वीट किया था और उसमें बताया था कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री karpoori thakur जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। karpoori thakur जी को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है। तो याद रखिएगा कि 2024 में दो व्यक्तियों को भारत रत्न दिया गया है। पहला नाम है karpoori thakur जी का और दूसरा नाम है लाल कृष्ण आडवाणी जी का। चलिए लाल कृष्ण आडवाणी जी के जीवन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट डिस्कस करते हैं। लाल कृष्ण आडवाणी जी का जन्म हुआ था 8 नवंबर 1927 को। इनका जन्म हुआ था कराची में, जो कि वर्तमान पाकिस्तान में है। ये बीजेपी के संस्थापक सदस्य रहे हैं। इन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ बीजेपी की स्थापना की थी और बीजेपी की स्थापना कब हुई थी? 6 अप्रैल 1980 को। दोस्तों, याद रखना है कि लाल कृष्ण आडवाणी बीजेपी के दूसरे ऐसे नेता हैं जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। इससे पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों, अगर हम बात करें लाल कृष्ण आडवाणी जी के पॉलिटिकल कैरियर की, तो वो आरएसएस से भी जुड़े रहे हैं और 1973 से 1977 तक जनसंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। 1970 से 1989 तक चार बार राज्यसभा के सदस्य रहे हैं। 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी तक मोरारजी देसाई की सरकार में सूचना एवं प्रसारण मंत्री रहे हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ नवासी से इक्यानवे तक वे लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ और 2014 में वो गांधीनगर सीट से लोकसभा के सांसद चुने गए हैं। ठीक है, गांधीनगर कहाँ है? गुजरात में। दोस्तों, 1986 से उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार चार से 2005 तक वो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। उन्नीस सौ नवासी में वो लोकसभा के सांसद बने थे। उन्नीस सौ अंठानवे से 2004 तक वो भारत के गृह मंत्री भी रहे हैं। 2002 से 2005 तक भारत के सातवें उप प्रधानमंत्री भी रहे हैं। तो ये पॉइंट आप नोट करते जाइएगा। 2015 में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, लाल कृष्ण आडवाणी जी ने राम मंदिर आंदोलन चलाया था। उसके लिए उन्होंने एक रथ यात्रा निकाली थी गुजरात के सोमनाथ से अयोध्या तक की। ठीक है, तो ये रथ यात्रा काफी चर्चा का विषय रही है। चलिए दोस्तों, भारत रत्न के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन है, तो वो कौन है? भारत रत्न।
किसको ये प्रदान किया जाता है? तो कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा, जनसेवा में उत्कृष्ट योगदान देने वाले व्यक्तियों को यह प्रदान किया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में। दोस्तों, भारत रत्न का जो अलंकरण होता है ये कांस्य धातु का बना होता है और ये पीपल के पत्ते के आकार का होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीपल के पत्ते का आकार बना हुआ है और ये कांस्य धातु पर बना हुआ है। दोस्तों, भारत रत्न का अलंकरण 5.8 इंच लंबा होता है, 4.7 इंच चौड़ा होता है और 3.1 इंच मोटा होता है। तो ये माप भी आप नोट कर सकते हैं। इस अलंकरण के मुख्य भाग पर प्लेटिनम से बने सूर्य की आकृति होती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दोस्तों भारत रत्न अलंकरण को, तो इसके एक भाग पर सूर्य की आकृति होती है और उसके नीचे भारत रत्न लिखा होता है और पिछले भाग पर राष्ट्रीय चिन्ह बना होता है और उसके नीचे सत्यमेव जयते लिखा होता है। दोस्तों, अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन है, तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन, तो इन सभी को पहली बार भारत रत्न दिया गया था। हाल ही में भारत रत्न प्राप्त करने वाले विजेता डिस्कस कर लेते हैं। तो मदन मोहन मालवीय जी को 2015 में भारत रत्न दिया गया था। इन्हें महामना के नाम से भी जाना जाता है। इनके द्वारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय और अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना की गई थी। अटल बिहारी वाजपेयी जी को 2015 में भारत रत्न दिया गया था। इनका संबंध मध्य प्रदेश से रहा है और यह भारत के तीन बार प्रधानमंत्री रहे हैं। प्रणब मुखर्जी जी को 2019 में भारत रत्न दिया गया था। इनका संबंध पश्चिम बंगाल से था। ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। इसके अलावा ये चौदहवीं और पंद्रहवीं लोकसभा के नेता भी रहे हैं। नानाजी देशमुख की बात करें तो 2019 में इन्हें भारत रत्न दिया गया था। इनका संबंध महाराष्ट्र से था और दोस्तों इनका मूल नाम था चंडिका प्रसाद अमृत राव देशमुख। और 2019 में भूपेन हजारिका जी को भी भारत रत्न दिया गया था। इनका संबंध असम राज्य से था और इन्हें सुधाकंठ के नाम से जाना जाता था। दोस्तों, यह एक प्रसिद्ध फिल्म निर्माता, कवि और संगीतज्ञ थे, तो इनके बारे में ये पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। 1966 के बाद भारत रत्न को मरणोपरांत भी शुरू किया गया था। इंदिरा गांधी भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी थी। उन्नीस सौ सतासी में खान अब्दुल गफ्फार खान पहले ऐसे विदेशी व्यक्ति थे जिन्हें भारत रत्न दिया गया था। सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न 2014 में दिया गया था, याद रखिएगा। और यह भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। इसके अलावा उन्हें सबसे कम उम्र में भी भारत रत्न दिया गया था। जब वो 41 साल के थे तब उन्हें भारत रत्न दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि भारत रत्न की स्थापना कब हुई थी, तो ये आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पर जाना है, studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा। इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा।
इसके अलावा आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां पर आपको Ebook, Test Series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। ऐप पर आपको Monthly Current Affairs, yearly current affairs की Ebook भी मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो इनको प्राप्त करने के लिए ऐप को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।